अंजी भुदारा आवास वगरा आरी है कि नि? सज्च़ नवस्थी नवस्थे नवस्थ व॥ा नवस्थी नवस्थे अथ्यों अ तो जल्दी सेग माँ बताओ आओ सवगर Odyssey से के लिर आरही है कि गुड़ एंव्निंग से गुड़ ईवनिंहें वाल आओ वाव ति जिलाथ से काहशन है सर्मस्त थर आस वाः अग चिला इंटर सर कुछ यहां तक आपका आज का भी पेपर जो हुआ है उससे यह पता लगाए कि बेसिकली जो है इस बार अभी तक बहुत ईजी पेपर आया है ईवीएस का तो ज्यादा आपका एटेक लेने की दिक्कत नहीं है ईवीएस बहुत ईजी आ रहा है ठीक है मैट्स का आज का थोड़ा सा पेपर मॉडरेट रहा था बागी हिंदी बहुत ईजी था कि आपका कैसे पता चलेगा पेपर में क्या पूछ रहा है जो बच्च कैसी है एकerkियरे वो अपने बता देते कि सर येवाला कोष्टन पूछा गया था ओको आचले कि अई एक memory base बना दिया जाता है कि भाई ये इस वाले topic से ये वाला type का प्रश्न बनाया जाता है exact नहीं बता पाएगा कोई exact तो जो बहुत तरीके से रटके आया होगा वही बता पाएगा आवाज आ रही है थोड़क कम आ रही है अच्छ बड़ा ते रुखो सर पेपर नहीं शो करेगा क्या भी पेपर अभी नहीं शो करेगा पेपर आपका शो करेगा जब सारे पेपर हो जाएंगे उसके करीबन 15-20 दिन बाद पेपर शो होगए वह भी जब सीटेट का रिजल्ट आज आएगा उसके 15-20 दिन बाद संस्कृत का बेटा विराट यादब सबसे बड़ी बात यह ना संस्कृत का कोई यहां पर टाइप नहीं कर सकते तुम संस्कृत तो कोई बताई नहीं पाता है संस्कृत का कैसा हो संस्कृत याद रख पाना कि यह पूछाता हो पूछाता है इसक्वाइट डिफिकल्ट टा चलिए तो एक बार जह भारत ठीक है स्वागत है आप सभी का एक्जाम पर टीचिंग स्कूल पर जाब आपका के वीएस का संजीबी वेच चल रहा है विद प्लाइट 70 परसेंट और प्याटी स्पेशल विद जन्रल पेपर 1125 में आपको दिया दा रहा है तो पके हुए चावलों को जैवलिंडविया का में अधिक समय तक संरक्षत श्रक्षत रखा जा सकता है क्योंकि शूषमजीब कंुम तापमान पर शूषमजीब हो जाते और मर जाते कंपामान पर भोजन में नमी की बताइए को चार फरवरी को है क्या बात यह मेरे चर्णों में परणाम मत किया करो ऐसे चर्णों में तुम लोग यह दिल में तोड़ी चले तो आंसर टू दिस कुश्चिन बी देखे जनरली जैसे सर्दी आती है ठीक है तो सर्दियों में आपने देखा होगा जो बाहर बेसिकली बहुत सारे लोग होते हैं ठीक है सूचमजीव टाइप के जो पूरे टाइम और का का कर रहो जिनको खुद अपने काम से तो मतलब नहीं दूसरों में उडंगा करना वो तक क्या हो जाते बेसिकली निश्क्री हो जाते हैं ठंड लग रही है प्रभू अबाट ठंड पड़िया चौड में पपन की मैया नेक सुलगाए दो नीचे काबोल तो इसको बरोसी ताप ले हाथ तो सब लोग ठंड में कैसे हो जाते इनक्टिव से हो जाते निश्क्रिय से हो जाते जैसे ठंड आती है फिर टोपा अठाके और जलवा चले तो ऐसे ही आपके जो माइक्रो और्गिनिसम है यह मरते नहीं है ठंड से यह आपके क्या हो जाते है निश्क्रिय हो जाते ए विल भी दा राइट एंसर एस का सही जव संत्थाली से कुछ्ष्चन आ रही से पर करवाये तो है संत्थाली का संत्थाली ट्राइब कहा किये एक निम्बॊ- सामान-पानी में दूब सत checkpoint है। अदिक है सामान पानी से खारे पानी से अधिक है खारे पानी में निम्बू की मात्रा बढ़ जाती है निम्बू खारे पानी में घट चाता है तो बेसिकली answer to this question विल दी एक निम्बू सामान्य पानी में ठीक है एक normal water और एक पानी में आपने मिला दिये क्या नमक ठीक है तो यहां पर निम्बू आपका क्या हो जाता है ठीक है basically ठीक है बेसिकली टैरता रहता है ठीक है बट यहां आपका सामान्य पानी में निम्बू ढूप जा रहे तो इस वाले पानी में निम्बू का खनत्व जादा इसलिए निम्बू दूप गया ठीक है ब इस वाले पानी में ठीक है पानी का घंळटव निम्बू से जादा है तो इस वाले पानी में ठीक है जो आपका यह यह क्या कर रहा है तो बेसिकली जो घ्रत्व है सामान पानी से नमक पानी का अधिक होता है इसलिए आपका एवल वीदा राइट अच्छा अगर इसी कोश्चन को अगर इसी प्रश्ण को मैं थोड़ा से घुमा दूं कि यह जो निम्बू है ठीक है साधे पानी में तो क्या हुआ ठीक है नहीं स निम्बू पर साधे पानी में कम लगा ज्यादा लगा जोर का जटका जोरों से लगा जोर से लगा या काटा लगा अगर इसी कोश्चन को एग्जामेनर ऐसे पूछ ले कि आपकी नमक के पानी में निम्बू क्या करता है ठीक है तैरता है जबकि साधे पानी में निम्बू डूब जा रहा है तो उत्प्लावन वल निम्बू पर साधे पानी में कम लग रहा है इसलिए दूब गया जादा लग रहा इसलिए डूब गया जोड का जटका जोड से लगा इस लियो गया या पर काट लग wor आ तुम लोग तो इरे हो गए हो तुम सारे कंसेप्ट कर दोगे मेरे को तुम लोग पूरा वरुसा है और सबकी बट्टी बुज्जा ही अगर ऐसे कुस्तन आए तो तुम लोग पेल के आजाओगे चलो तो यहां पर क्या हुगा उत्प्लावन बल हमेशे कहां से लगता है अगर यह कम लगा होगा तो यह नीबू डूब गया होगा ज्यादा लगता तो यह नीबू को क्या कर देता तैरा देता तो यहां पर यहां पर उत्प्लावन बल किसमें नमक के पानी में उत्प्लावन बल ज्यादा है और यहां पर बल कम है इसलिए क्या हो गया डूब गय तुम तो दिल खुश कर दिया तुम लोग ने आज मलेरिया की उपस्थिती के लिए रक्त का परिक्षन करके मलेरिया का पता लगाया जा सकता है यकरत रक्त में यकरत कोशिकाओं को तोड़के रक्त में मच्चर के लारवे को तोड़के लाल रक्त कोशिकाओं में मच्चर के लाल रक्त कोशिकाव में प्लाज्मोडियम की उपस्थिती से बाबा लेंगोई लग रहा है ले डूबेगा नहीं पेटा लेंगोई बहुत इजी आ रहा है चलिए आज भी मलेरिया की ऊपर कुश्चन आया कि मलेरिया की खोज किस ने करी आज के पेपर में ठीक है पूछा गया मलेरिया की कोज किस ने करी पुलिस ने डॉक्तर ने ठीक है माली ने यहां पर उपरयक्त मैं से कोई नहीं बताओ ठीक है तो वेरी गुड आंसर तू दिस कुश्चन विल भी डॉक्टर ने बट कुश्चन में ऐसा कुछ नहीं था यह तो मैंने बना दिया रॉनल्ड रॉस मुलेरिया की कोज करने वाले डॉक्टर का नाम क्या था रॉनल्ड रॉस ठीक है रॉनल्ड रॉस डॉक्टर रॉनल्ड रॉस ठीक है कुश्चन यह था कि मलेरिया की कोज किस व्यक्ति ने करी तो डॉक्टर रॉनल्ड रॉस तो तुम मूं का टेड़ा कर और इंदन की रूप में लकडी या गाय के गोबर के उबले का उपयोग करके चूले पर खाना बनाती है यह 2018 को कॉश्चन है सीटेड का पिछले तीन महीं से उसने खासी हो रही है तेज खाजी तो इसका कारण क्या हो सकता है इंदन जलाने से उत्पन कारवन मोनोसाइड जो उसकी शुशनपत में जमा हो सकती है इंदन की जलने से उत्पन कालिक जो उसकी शुशनपत में जमा हो गई है इंदन जलाने से उत्पन धुआ जो उसे ऐलर्जी का कारण है यह बुडावा और उसकी जोपड़ी के अंदर भा फेरी गुड थीक है सर मेरा एक्जाम दस्को है तो क्या हुगा ततास तो तुम्हारे पार बावा की जाएव मेरा दिमाग भी ले दाना ठीजिंगे अपना दिमाग पहला एक डिमाग पहले सिरी बेच तो बहुत सारे लोग गताता है कि नंसे नमकूल नमलू अपूल नमकूल करेंद नहीं पत्वाली कईनल मैं कर तो इंदन जलनने से उथ्सान जो आपकी जो फो सूट निकलता है जब आप बेसिकली क्या करते हो इंदन जलाते ओ जो उपले वगेरा जलाते तो उससे धुआ निकलता है तो उस काला धुआ होता है उसको जूट गोलते वह स्की रस्पाइरेडरी ट्रैक में जम गया होगा जिसकी विएसे उसे खासी आती है तो बी 2018 का कुश्चन है ठीक है 2018 का कुश्चन है हमारा पेपर 20 को है कॉंग्रेचुलेशन मेरा 6 परवनी को है कॉंग्रेचुलेशन गुड़ लग फॉर दैट ठीक है 11 को है गुड़ लग फॉर ठीक है नौ तो कथन और वाश्पन में आसिरवाद दे दीजिए अगर ताइगर का पूछ ले तो 29 जुलाइब तो बताओ क्वथन और वाश्पन में क्वथन से पानी की स्थिती में परिवर्तन होता है जबकि वाश्पी करन से नहीं होता वाश्पी करन किसी भी तापमान पर हो सकता है जबकि क्वथन नहीं हो सकता क्वथन से तरल की मात्रा में कमी आती है जबकि वाश्पी करन से नहीं आती क्वथन द्रब का वाश्प में परिवर्तम देखा जा सकता लेकिन वाश्पी करन का नहीं देखा जा सकता वेरी गुड बहुत बढ़िया answer to this question वाश्पी करन किसी भी तापमान पर हो सकता वाश्पी करन के लिए तापमान ज़रूरी नहीं है वाश्पी करन चार चीजों पर वाश्पी करन भी क्या होगा जादा तो ताप जादा ठीक है तो वाश्प जादा ठीक है अगर आपका ठीक है सताई शेत्र जादा होगा surface area सताई सेत्र जादा होगा तो वाश्पी करन भी क्या होगा जादा हो ठीक है अगर speed of wind अगर आपकी वायू की गती speed of wind unm vow ृ स्पीड वीड वायु गती फैसे जादा होगी तो वास्पी करन बी जादा अगर हुमेड़ी अगर हुमेड़ी अद्रता जादा होकी टो वास्पी करन कम यहीं कम को जाएगा खेक है तो आज भी करन कम हो जाएगा तो इसका स्क्रीन चॉट ले लिए ठीक है क्योंकि इस पर आपका कुश्चन पहुचा गया है गंगा एक्षन प्लान 14 जनुवरी 1986 बहुत बढ़ी है सीटट की आईसी की ताईसी करके सावास ततास तुगुर्वसी अपना माइन अमको दिए दीजगह जिप ले जाएँ पेपर वाले दिन दिमांग उदा ले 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 मेरे कुश्चन में बता दो पूछो बेटा क्या है कुश्चन ना चीक है तो क्लियर है इसका स्क्रीन शॉट ले लो क्योंकि 2019 में इससे कुश्चन आए दोजार उनीस में इससे कुश्चन आये तो गंगा एक्षन प्लान तो बताए चाह तो नमामी गंगे प्रोग्राम भी बताए गंगा एक्षन प्लान भी बताए चलो नेक्स इंग इस अगला कुश्चन ठीक है निम्न लिकित मैं से किसे भारत की डाइमंड सेटी के रूप में जाना जाता है सूरत पन्ना मुंबई चैप सर्थ मैं भी याद करने का ट्रिक बताएंगे आरे बहुत इजी है मैं भी याद करना लाला हूँ ठीक है तो very good answer to this question will be ठीक है सूरत सूरत आपकी डाइमंड सेटी है ठीक है और अगर सूरत option में ना दिया हो तब आप चूज कर लेंगे क्या पन्ना next thing is ग्रामीन छेत्रों में जॉबडियों के आज भी आज ये question आया है सुबह में ग्रामीन छेत्रों में जॉबडियों के फर्ष और दीवारों पर गाय के गोबर का लेप किया जाता है उन्हें चिकना और साफ करने के लिए घर्षन बढ़ाने के लिए मोटा बनाने के ठीक है तो ग्रामीन छेत्रों में फर्ष को आपका चिकना बनाया जाता है ऐसा क्यों पन्ना की तमन्ना की हीराव से मिल जाए प्लीज डारेक्शन वाले question बता जीजाए आएगा अभी डारेक्शन ठीक है तो very good answer to this question will be कीडों को दूर रखने के लिए और ऐसे यह कहां किया जाता एंसी आटी में कहां बताया गया राजस्थान में ठीक है जहाब है आपके घर भी कटीली घर के जो छते रती कटीली जाडियों से बनती है और घर आपका मिट्टी से बनाया जाता ठीक है और इसका आयता है दो मीटर क्यूब है तो प्रतवी भर इसका द्रविमान क्या होगा एक सो साट एक सो बीस समान या फर चंद्रमा का चार गुना जादा होता है संद्येशनल पार्क वाले कुश्चन करवा दी जाए कितने तो करवा हैं सर मैं आपको कुश्चन सेंड की आप नहीं बता है अरे फिर से सेंड कर दियो भाई ग्रीन आप गयास वाला वी था तो कितनी बार तो ग्रीन एक आउस गयास बता चुका हूं मैं आप चार गुन चार गुन चारगुन चार चार गुन ठीक है दुष्टो वल्ल्यूम सकल्टू मास अपोण density is called to mass upon volume घनतव वरावर क्या होता है द्रभ विमान अपन आयतन तुमको बोल रहा है कि एक वस्तु का घनतव साथ है ठीक है उसका आयतन दो मीटर क्यूँ है ठीक है उसका प्रत्वी पर द्रभ विमान कितना होगा कितना हो जाए 120 तो चार गुना कहां से बना रहे हो देखो चार गुना होगा घई बड़ा होगा संभिधान पर कुश्चन करवा जीजे करवाए तो थे करवाए तो थे करवाए तो थे नहीं पूछ रहा है बेट नहीं पूछ रहा है डंसटी भी को सजिद गई गल्दी मेरी अमा सुनरे कोठे में तुस्ट ठीक है कहां तुमसे ग्रैविटी के बारे में पूछा गया चुल लगा रहें मास वाला कंसेप्ट हो वाला की चंद्रवाप एतना होगा प्रतवीत एतना होगा देंसटी के बारे में पूछा गया बाग तेंदुवा भालु को आश्रे तेने वाला तड़ोबा राश्ट्री उद्ध्यान ठीक है कहां है सर जी आप बोलो निमोना चावल होगा जी का होता है निमोना चावल तो तड़ोबा राश्ट्री उद्ध्यान का है तड़ोबा तो तड़ोबा राश्ट्री उद्ध्यान आपका चंद्रपूर महराश्ट्र में बी विल वीदा राइट एंसर ठीक है सिक्स्त क्लास की इंजियाटि का ठीक है चलो बताओ सर प्लीज बता दी दिव्यज्जोसी क्या बता दूँ बता तो सही आसिर्वास धीज़े तथास तूं आप हरी पुतर लगते हो चलो तो देखो एक तो इसको डायरेक्ट याद करने के लिए इसका ट्रिक याद कर लो तो सदफे जाओ। जैसे मैं सदखे जाओं होता मैं आफ से सदफे जाओ तो S से सदिमेंटेशन, दा से डिकनेशन, F से फिल्टरेशन, E से इवेपोरेशन बागी इसकी पूरी प्रोसस रहती है पहले हम सदिमेंटेशन करते हैं उतना हुआ आपकी बाद टाइम नहीं है कि आप उसका कंसप्ट समझो इसलिए बेटर है ट्रिक्यात कर लो सदफे जाओ ठीक है तो SDF की डूड़ना एक मचली तब मढ़ जाती है जब उसे पहले से उबले उबाले गए पानी से भरे एक्कोरियम में रखा जाता है लेकिन कमर से बहुत सवारे लोग इसका एंसर गलत लगाएंगे क्योंकि तुमने बहुत सारे लोग रट के बैटे हुए का इसलिए पब्लिकेशन चोड़गे बुद्धी भी यूज किया कर चलो तो वेरी गूड एंसर इसको बिल भी मुझे पता था सी लगाने वाले मिलेंगे आप क्योंकि उस पानी के अंदर आपका ओक्सिजन की कमी हो गई है और कम हो गई इसलिए उसको पानी का उंक्सिजन यह होता है तो पानी मां ऑक्सिजन है चटक जाएगे डायरेक्शन वाले कोश्चन करा दो अभी आएगा विटा रुख तो जा ठीक है निम्न लिकित में से कौन चंद्रवा की सतय की विशेष्टाओं का सबसे अच्छा वर्नर करता है पता पानी नहीं है परियापत हुआ है उचे पाड़े पानी नहीं है गहरे ग पीनोस गैस भी बता दीजिए सर अभी बता रहा है कुश्चन नमबर एट दुवारा सब्सक्राइब अरे वो बोल रहा है कि भाईया तुमारे पास एक वस्तू है जिसका घनतवर कुश्चन में क्या क्या दिया हुआ है घनतवर उसका साट किलोग्राम पर मीटर क्यू है य नहीं पर भी उसका द्रव्यमान पूचे तुम्हें द्रव्यमान निकालना है एम निकालना है वेल्यू यह दी हुई है तो एम का क्या करो साट इंटू दो कर दो ऐसी करते हो नो क्रॉस मल्टिप्ला है तो साट इंटू दो करो 120 आएगा ग्रेविटी थोड़ी पूच रहे तो बताओ इसका एंसर क्या होगा तो वेल्यू आंसर टू दिस कुश्चिन विल भी ठीक है आपका बेसिकली ठीक है पानी नहीं है वहापे गहरे गड्डे उचे पहाड़े इन गहरे गड्डो को हम क्या बोलते हैं क्रेटर बोलते हैं चांद पर चांद पर है टीक है सबसे ऊचा पहाड का नाम क्या ने कि मेरा चांद मुझे आया है न और यह यह निो ऑडռे Epic सबसेर्च जो पहाड़े उसका नाम क्या है रिजो निकलॉप्शी है जि कुँन सा पहाड या ग्या है केंपस मोन्स सबसे उचा पाहड चांद का कार्ल मंजरी मोना कहां छुपाए सोना ग्रेटर जील होती है अच्छा अब क्रेटर ग्रेटर नहीं क्रेटर आप नहीं बताए सर बताएं मेरा नाम ले लो लेट्स लन मोनस वेरी गुड रोशन हो जा सबस ठीक है मौन्स हूगेंस मौन्स हूगेंस चांद बैस सबसे उचा जो पहाड है यह हमारे मांट अवरेस से ठीक है आदा उचा है मौन्स हूगेंस है और आपके सौर मंडल का सबसे उचा पहाड मंगल करेप है जिसका नाम है ओलंपस मौन्स ठीक है वो मांट अवरेस तीन गुना जादा उचा मौन्ट अवरेस से चली नेक्स इंग इस ठीक है मदुवनी पेंटिंग बनाने के लिए कलाकार उप्योब करते हैं विशेश रूप से बनाए गया पोस्टर रंग बहुत अच्छी कुन वक्ता के फाइवर पेंट चांदी और सोने को गोल कर बनाया गया पेंट पाउडर चावल का रंगीन पे अधिया जो हम अक्सरकार पड़ रहें ठीक है पत्ते चित्रकारी कहां पटूंगी मैं ने का पटूंगी मैं बताओ वानिजर कहां पटे ऑडिसा में पटे ओडिसा ठीक है यह सब्सक्राइब खोलेस थिन जो नहीं कर रहा है उनको बता जेना चाओंगा आपका जब भी एकसाम उसके एक अपते पहले आएगा उससे पहले नहीं आए ठीक है तो ओडी सा चलो नेक्स इंग इस अगला पॉस्चन पक्षी अक्सरकर अपनी घर्दन खिलाते हैं क्योंकि वे उड़ सकते हैं पक्षियों की आँख इस्ते रहें पक्षियों की छोटी होती है उनके कान पंखों क्यों करते हैं वे आगा चाहिसों की आएए सबसे दूर कौन देख सकता है कि सबसे दूर तक देखने दूर तक देखने वागा या फिर यह पूछा गया होगा ठीक है एक्जेक्ट उसने नहीं बताए कि सर यह वाला कुछन है बट विजन से रिलेटेड है कि कौन से पक्षी कौन से पक्षी इंसानों की तुल्ला में इंसानों की तुल्ला में जाधा देखते चार गुना योगम बना के, चार तीन-टीन के योगम, तो वैरी गुड, ठीक है, जटायु पक्षी देख लेता है, बहुत बढ़ी है, ठीक है, तो सबसे दूर देखने वाला कौन सा पक्षी है, इगल, चील, चील सी नहर, और कौन से पक्षी, चार गुना ज्यादा देखते हैं वाई कौन से बख्षी चार गुना ज्यादा देखते हैं ठीक है तो इन में से कोई होगा कोश्चन अगर बनाया होगा इसने नेक्स इंग पिर आज एक ट्रेन का कुश्चन भी आया अब उसने बोला सर इस्पीड दी गई थी ताइम निकाल के आपका वह बताना था कितनी आपके वह है ठीक है तो भाई तेज तारिक को 1150 मतलब 1150 मतलब सुबए के अभी क्या हुआ है अभी क्या हुआ है पूरा बेसिकली पूरा बेसिकली क्या हुआ है 24 गंटे की डिस्टेंस है बट 1150 पर चली गई है ठीक है तो एम पर चली अरे मेरे चाचा एम पर चली गई है अगली सुबह 1150 पर एम कंप्लीट हो गया होगा यह 24 गंटे का टाइम पीरेड कंप्लीट हो गया ठीक है 1150 पर चली थी 1150 बच चुक है बड़ यहां पहुच रही कित्रे वज़े 1745 पर 1745 मतलब इसने 24 गंटे में आपका एक्स्ट्रा जो टाइम ले लिया ठीक है आँ कि आरा पचास में लिए कि जारा पचास मेंस कर दो मतलब नियर अबाउट इसने गंटे लिए ठीक है तो क्या होगा बताइए हाँ 29.55 मिनिट लिए 30 गंटा पूरा नहीं किया कितना टाइम ले लिया 29.55 ठीक है तो अब आप इसको में कर लो तीस माल तीज से डिवाइट कर दो कितनी डिस्टेंस को सब्सक्राइब कर दो कि सब्सक्राइब नियर टाई कि जो वेसेकल्वी पर आय था उस में orangल डिस्टेंस वह वह स्पीड निकालने का था तो स्पीड अगर दिये देती तो 29.55 से डिवाइड कर देते हैं स्पीड आजाती यहां चित्र में ठीक है एक चित्र में 24 गंटे की गड़ी दिखाई गई है चित्र 2 में ठीक है और चित्र 3 में 2 जानवर X और Y के सोने का समय चायांकित किया गया ह ठीक है तो X में आपके basically 2 block भरे हुए जबकी आपका Y में 3 block छूटे हुए अगर 2 block भरे है तो that means यह जानवर जो है आपका यह 2 से 4 गंटे सोया ठीक है और अगर आपका बेसिक अली यह कितने चूटे हुआ है ठीक है तीन चूटे हो तो तीन इंटू दो चोविस में से च्छे घटा दो यह 18 गंटे आपका सो यह तो 18 गंटे वाई जानवर सो यह और आपका 3 से 4 गंटे ठीक है और एक्जेक्टली 2 से 4 गंटे नहीं एक्जेक्टली 4 गंटे यह आपका जानवरी सोय तो 4 गंटे वाला सोने वाला कौन सा जानवर है 18 गंटे सोने वाला कौन सा जानवर है ठीक है very good answer to this question will be यह X हो जाएगा काउ और यह हो जाएगा python बट अगर काउ option में नहीं होगा तो हम चूज कर सकते हैं क्या elephant देख लेते हैं कौन सा जानवर है ठीक है अच्छा यह नहीं है जानवर ही नहीं है तो X 20 गंटे सोता है जबकि Y 18 गंटे सोता है X 18 गंटे Y 4 गंटे X 4 गंटे Y 18 गंटे X 4 गंटे जबकि Y 20 गंटे तो कौन सा इंसर सही होगा कौन सा इंसर सही होगा तो very good C will be the right answer X 4 गंटे सो रहा है Y 18 गंटे सो रहा है next thing is पर्यावरन अध्यन के सिक्षक के रूप में आपने अपने विध्यार्तियों को निम्न लिखित जानवरों के चित्र दिखाए सूची में निम्न लिखित में से कौन सा जानवर आकश्य रू की है नहीं है मतलब की एडी है मनला कौन से जानवर के पास इनमें से देखने को मिलेगी चाइकों साइक डीफिश क्टल फिश शार्क कौन, Completely चेलिफिश कटल फिश, शार्क कौन से जानवर की रीट की एड़ू देखने को मिलेगी शार्क ओका डॉख भी लिखा हुआ आ सकता है ठीक है तो शाक का दूसरा नाम क्या है डॉक फिश है विकॉज ये कुत्तों की तरह जुंड में चलती है तो डी विल वी दा राइट एंसर नेक्स इंग इस गलत मिलान का चैन करें मगरमच प्लोर पक्षी जीब्रा ओक्स पेकर भैस बगुला बाग कववा तो कौन से जीव में सह जीविता नहीं दिख रही है कौन से जीव में सह जीविता नहीं दिख रही है अ कि 15 अगें पंदरवा फिर से पंदरवा क्या है अए अधिव ग्यारह फचास से ग्यारह फचास कितने हो गया 24 गंटे हो गया 12 पचास मैं 25 गंटे ठीक है 13 पचास श्बिस गंटे चोद्र है 15 पचास को तटाइस गंटे 15 सब्टाइस गंटे पंद्रा पंद्र के बार क्या होगा वसोला पचास 29 गंटे पहुंच रही है कितने पर 17-45 पर ठीक है 17-50 अगर हो जाते तो यह हो जाता 30 गंटे बट पहुंच रही है 17-45 पर तो कितना लिया है 29 गंटे 55 मिनट ऐसे कर ले तो बाग और कहुए के बीच में कोई सह जीविता नहीं है बाकी के सारे आपके सब के बीच में सह जीविता दिखाई गई है इस चित्र में यह जो चित्र होता है इसमें आपके 12 खन दिये होते अगर आप इनको गिनोगे एक दो तीन चार पाँच छे साथ आट नौ दस ग्यारा बारा ठीक है अब इस में से हर एक खन जो है वो दो गंटे को रिप्रेंट करता है तो बारा है तो टोटल कितने हो जाएंगे ठीक है दाट इस 24 गंटे अब मैं इन में से तीन खनों को बढ़ दे रहा हूं तीन खनों को बढ़ दे रहा हूं मैंने बोल दिया यह जानवर यह तीन खन वाला है मैंतंग셔서 कर दोगी तो 18 गंटे यह जागा हूगा तो आपको कोई भी आदमी मतलब कोई भी जानवर का जागने का टाइम बता है आपकि INC-ART में सबके अगरा उसके बार बता है शे गंट현ली इंसान सोता है च्छह मिनिमन मैक्सिमम आट गंटे का टाइम है इंसानों की जोने का ठीक है तो यहां पर यह दो खन बरे हुए दो खन बरे हुए दो इंटू दो चार गंटे कि चार गंटें के बारे में हमारे बास NCRT में दो जानवरों की इनफर्मेशन एक गाय के बारे में एक हाती थे थे ठैंड है वहाँ पर आपके 12 मैंसे टोटल नों खन बरे तो तो Não इन्टु दो 18 गंट आठादान जो information NCRT में वह आपकाàng पाइथन के बारे में तो जानवर तो पूछे नहीं तो इन्होंने बोला एक्स चार रंटेस होता है जब कि बाई अठार रंटेस होता है सिंपल चली नंदू एक 12 वर्षिय नरहाती है जो अपनी मा और उसके दोस्तों के साथ जुंड में रहता है जब नंदू 13-14 साल का हो जाएगा तो उसे जुंड चोड़कर अकेले रहना होगा ठीक है एक निश्चित उम्र तक पहुँचने के बाद किन अन्य जानवरों को अपना पुत्ता बंदर तो एक निश्चित उम्र हो जाने के बाद सांड बैलों को अपना जुंड छोड़ना पड़ता है ठीक है और यहां हाती की बात हुई है तो आज हातियों पर कुश्चन आया कि हाती दिवस कब बनाते हाती दिवस आपका बनाता जाता है कब 12 अगस्थ को ठ अब क्या लगाओगे विरासत पशू किसे कहते विरासत पशू विरासत पशू किसे कहते विरासत पशू किसे कहते विरासत पशू किसे कहते विरासत पशू किसे कहते तो वेरी हो तो विरास्तत पशू हैरिटेज अनिमल आपका किसे बोला जाता है एलीफेंट एक कुश्चन ये भी पूछा जा सकता है हातियों के कितने दांत होते हैं तो हातियों के दांत की बारे में पूछे तो 26 लगा देना और सबसे बड़ा गरबकार सबसे बड़ा गरब का वो भी कितने है उसका 22 महीने का वो भी किसका होता है आतियों का ठीक है तो ये सारे कुश्चन आपके आने वाले एक्जाम में पॉस्पिलिटीज पूछ लिएगा सुदेश के बगीचे में एक जानवर मिला जानवर के बाहरी कानों की जोड़ी थी उसके शरीरी पे बाल कोई नहीं तो एक सुदेश नाम का आदमी था भाई ठीक है तो हुआ क्या एक दिन तुमारे सर ठीक है जिन्दगी क्वाब में सजे क्या और बला जूटे क्या और सुदेश के बगीचे में चेटक गये मतलब गिर पड़े बेऊसों तो सुदेश को क्या दिखा कि उसके भा सुदेश के मारी कान तो यह देखो एक तो कन यह राधर मेरग्री ऎकान यह तो ही क्हों देख धर हैं दसटों ही देख रहे दूसरा क्या दिखा उसे उसके स कि यह सरीर के भाल थे तो ढ़ाे में सबसे सटी स्क्षालघ का है है हम अंडे देते हैं हमाइस सरीर का नियंतर्त कर सकते हैं अशोटे लोभी को और हम सब अफने शरीर के तापमान को नियंतरत कर सकते हैं हमको हमारे शरीर का तापमान एन्वारिमेंट के तापमान के हिसाब से मैंटेन करके चलना पड़ता हमारी बोडी का सभलान वैसा 37 सफ्प्रेश मेंटेन रहेगा जिस दिन नीचे चला गया चटकते हुए देव नहीं लगेगी बहुत मज़ा आ जाएगा जिंदीगी के जल्वे खिच जाएंगे चलिए तो भाई क्रिस्मस ओफर है ठीक है न्यूर ओफर है के विए सवंटी आपको सारे कोर्सेस पर दिया जा रहा है ठीक है निमने लेके जंतुओं के सुनने की इंद ठीक है पता करते हैं पांच आइस होती है किसमें एक बार भांगड़ा हो जाए यह नहीं जाता तड़पी है तुम लोग क्रिया मिसरा बाग कबसे बरा सर्थ सुनने लगा पीज़ेटी के लिए क्या करना होगा कौन सी पीज़ेटी के लिए बता ठीक है बताओ जल्दी बताओ चलो तो देखो चमगादड और आपकी डॉल्फिन यही दोना आपका और वे यह तीनों आपका बेसिकली पराश्रब्ब साउंड को ठीक है अल्ट्रा सोनिक साउंड को सुन सकता पराश्रब्ब ठीक है आंसर टू दिस कोश्चन विल बी इस प्रश्न का उत्तर है डी परस थर्ड परस थर्ड और फोट तो डी विल भी दा राइट इंसा अच्छा ऐसा कौन सा जानवर है जो ओडिबल साउंड को श्रब्ब साउंड की धनी को सुन सकता है ऐसा कौन सा जानवर है जो श्रब्ब साउंड की धनी को सुन सकता है के विए स्पीजीटी जोग्रफी के लिए टीचर नहीं है एक्जामपूर चैनल पर है बट अभी वो बहार है सर मैं अरे ओ गदेडो ऐसा कौन सा जानवर है जो श्रब्व साउंड को सुन सकता तो कोई भी जानवर सुन सकता तो आप कुत्ता है ना गली का वो कालिया उससे बोल दिया ओय कल्लू तो भी तरह रहे हैं मुझे बला रहे हैं दो परेट कला दो जानवर है तो सारे जानवर तुम्हारी सुन सकते और बल साउंड कोई भी जानवर सुन लेगा लगा रहे बाग चलो राहिस्तान का राज्य पक्षी कौन सा है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड मोर गिद्ध क्रेंग सर वल्लम एक हाउस बोट है क्या नहीं वल्लम एक बोट है यह कुश्चन पूरा बता दिये रोशन होजा वो बोल रहा है कि ऐसे कौन से जनतू है जो एको लोकेशन एको लोकेशन का मतलब होता है अल्ट्रा सोनिक साउंड वेप को सुनके अपना शिकार ढूंडना कम्यूकेशन करना यह आपके बेसिकली एक तो जलिये जीप करते ठीक है डॉल्फिन और वेल जैसे दूसरा आपका बैट्स चमगा ठीक है तो राजस्थान का राज्जी पक्षी कौन सा है ग्रेट इंडि साथ पंजाब यह तो कल वाल सी होगया पंजाब की कौन सी कला फूल का रही है कला नहीं है, TOP रही है कपरों के उपर डिजाइन आता है, बिहार में मधु Lindy गयूर 많श्थर में वरली फिर तो यह आपकी पेंटिंग है यह आपकी पेंटिंग है तो D will be the right answer ठीक है गलत मिलान के चैन करें रेशम कीट रेशम का पालन करता है मदुमक्या मदुमक्या पालन केचुवा का वर्मी कल्चर मच्छर को एक्वा कल्चर बताईए बायो के कुश्चन भी करवा जी चालू करता हूं बेटा कल चालू करते हूं अरे जिनका एड्मिट कारड अभी नहीं शो हो रहा कि जब भी आपका एक्जाम होगा आपको एक्जाम देट देख दी गई है एक अफ़ते पेहले से मतलब कौन से वो जानवर है जो थंडी आने पए गायव नहीं होते हैं कुत्त तो एकईस तारइग को देखना चालू करना उनिस को यह तो देखना चालू करना तुमारा आडवेट काड चलो वेरी गुड तो आंसर टू दिस कुश्चन विल भी कुट्ता ठंडी में भी तुम्हारा कुट्ता टौमी कलुगा ठीक है जैसे कि तुम्हां घर के बार बहुत सारे गुम्रों आप गे ठीक है तुम ऐसे तुरण बाहर निकलते हुए यह काली है तो तुरण देख पिछली बार दो मावी थी आज चार देदो पिछली वार का तो देदो ब्रेड नीकला रहा हुए तो चाह ठंडी हो चाह सर्दी हो चाह बारिस हो कुट्ता वारी पड़ा रहता यह विल वीदा रैट इस नेक्स दिंग इस किस प्रकार की चडिया की चौच का उप्योग मास को भाड़ने का और खाने के लिए किया जाता है शंग्गू के आकार की चौच सीदी और पतली चौच जूगी चौच- जैसी लंबी पतली सुई मदुवक्षी 8 पांच, क्या मदुवक्षी 8 पांच, क्या पूछ रहू मदुवक्षी 5 के बारे में अच्छा green house gas बता दू, रुख जा बेटा बता रहा हूं, इस question के बाद बता रहा हूं तो 26 का एंसर क्या हो जाएगा ठीक है कि आपके जितने भी बेसिकली आपके जितने भी बेसिकली क्या होते है ठीक है पक्षी होते है जो मास्क खाएंगे उनकी घुमावदार चौच होगी और जुकी हुई होगी होगी ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है घुमावदार वैसे आपक आपके सीटेट में 6 टाइप के question मनते हैं, कौन सी greenhouse gas है, कौन सी greenhouse gas नहीं है, ले बटा, सारी greenhouse gas लिख ले, ठीक है, ozone, nitrous oxide, carbon dioxide, methane, ठीक है, then आपका water vapor, ठीक है, chloro-chloro-carbons, hydro-chloro-carbons, per-fluorocarbons, sulfur-hexafluoride, nitrogen-tri-fluoride, carbon-tetrachloride, ठीक है, cellones, इन में से कोई भी कोई gas आज़ा है, लगा दियो, ठीक है, कौन सी greenhouse gas है, इन में से कोई भी लिखी हो, लगा दियो, तो कोन सी greenhouse gas नहीं है, जो इन में से नहीं होगी, वो लगा दियो, ठीक है, मेजर मुख्य ग्रीनाउस गैस कौन सी है मुख्य ग्रीनाउस गैस कौन सी है मुख्य ग्रीनाउस गैस हमेशा पूछे कारवंडा उकसाइड लगाई थी हो वायू मंदल में एट्मॉस्पेर में वायू मंदल में सबसे जादा कौन सी है सबसे जाधा कौन सी यह वाइव मंडल में सबसे जाधा कौन सी है वाइव मंडल में सबसे जाधा Greenhouse जो है वह वाटर वेपर जलवास यह मिल जाए लगाई दीओ जलवास नहीं मिले तो फिर carbon dioxide लगए ठीक है सबसे potential सबसे खतरना greenhouse gas कोंजी है देख विटा अब इसमें तिरे को डो डूड़ने पड़ेंगे अगर उपर वाली यह option चल ले है ये ठीक है तो इन सभी में सबसे खतरनाग है नीथे लगाए दियो बट अगर इन सब को मिलाके दिये गए ठीक है तो सबसे खतरनाग है सल्फर एक्जाफ्लोराइड लगाए दियो ठीक है और अगर यह पूछे कौन सी ऐसी greenhouse gas है जो ozone की तो friendly है मतलब ozone की तो दोस्त है ओजन को नुक्सान नहीं पहुचेगी बढ़ क्या है greenhouse gas है तो hydro flow रुकारे बन लगाए दियो इस से जादा कोई question नहीं बन और कौन सी greenhouse gas है greenhouse gas है कौन सा radiation absorb करती है कौन सा विकरन absorb करती है तो IR मिल जाए अब रक्त किरने मिल जाए लगाए दियो कौन सा प्रोटोकॉल ग्रीनोस gases के लिए क्योटों मिल जाए लगाए दियो ठीक है यह नहीं मिले डर्बन समिट मिल जाए यह लगाए दियो यह भी नहीं मिले पैरिस समिट मिल जाए यह लगाए दियो तो क कि अभशेंँ को थे अआ भी इसे कि आ एक चाची को व dazu ढिंदी में में बोलती नाइट्र्व सम्हों लॉक्साइट को म 때문 में नाइट्रों पंचैट करवन को कार सीथोबस्पन अचल बोल देंगे बीठ्मण को जल्बास को निसा ले देव honeymoon को तो similar अभी इस भीके वल जल्बास्प को इंदी में जल्बास्प भूलेंगे कि चलो माउंट एवरेस के बारे वाद सही कतन का चैन करें यह जम्मो और कस्मीर का इस्सा इसकी चोटी की उच्वाइब और जानवरों के एक समू का चेन करें जो मूत्र और मल की गंद से अपने छेत्रों को बचाने में सक्षन बाग बंदर भैस हाथी बिली शेर पुत्ते बाग शेर बिल्लिय पुत्ते गार अरे मेरा एडमेट काड नहीं निकलना किती बार बताया कुमारी लाली तुमको कि अपना जो भी डेट हो सके एक अपते पहले लगाना और तेजस्वनी तुम जो मूँ फुला के बैठी हो ना पिछकाय देंगे सर सर यह बोलेगी सर फराती रहेगी चलो कुट्य बाग और शेर यह अपना एरिया मल मूत्र से गोशित करते निमने लिखित में से कौन भारत का मरुस्तल कच्छ का रण धार मरुस्तल स्पिती घाटी थंदा मरुस्तल या फिर सभी मदुमक्षी की कितने आखे होती लास में कुश्चन हाड आएंगे नहीं डेट का कैसे पता चलेगा अरे सीटर की साइट पर डेट दे दी गई है न एक अपते पहले सारे एक्जामों के देखते रहना आता जाएगा सब का कि यह सारे के सारे भारत की क्या है रीजिस्तान ठीक है अगर गरम रीजिस्तान पूछा जाता तो थार और रनकष जो है ठीक है वो आपके थोड़क गरम रीजिस्तां आर। असा में माचल प्रदेश जम्मू कश्मीर मेगाल ले सर जी डेट आगे है कि हाँ बिटा सीटेट की साइट पर कल आगी सनी सर ने इवेंट भी तो किया था इसके उबर ठीक है तो केसर का उत्पाधन आपके भारत में कहा होता है जम्मू कश्मीर जे एंड के ठीक है को भारत में बहुत पहले और तो बरी तो भारत में कौन कौन सी चीज हों गाई गई है मेरा नौको है तो नौको है और अगर एडमिट कार्ट नहीं आए तो दो तारिक को देखना तो very good answer to this question will be आम और केला कहां के आम केला अतुवा बतुवा एंगन बेंगन पालक मैंथी ये सब भारती खाते थे आलू टमाटर सब भार से आए चलो बे जानवर कीड़े जो गंद के द्वारा अपने समों के अन्य लोगों को डूडते हैं वो है पतंक चंगादट ये भी कल सब्सक्राइब को एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए पेट्रोलियम आधारत इंदन को संरक्षत करने का सुदाब देती है और वैं खुशी से सैमत हो जाता है वैं आगे बढ़ना पसंद करेंगे क्योंकि कार मेट्रोरेल से बस और मेट्रोरेल से साइकल और पेट्रोल बचाना है तो जरी यूस करो ठीक है समर को एक परियूजना के लिए ऐसे खाध्य पदारतों का चेहन करना जो पौदो पर आधारत नहीं है वैं चुनेगा शहथ कठल मास दूद अंडे मक्का सरसो मचली मास दूद शेहथ कठाने तो पौदों से नहीं प्राप् तो क्या चुने मेरी एक्जाम डेट नहीं दिख रहे हैं मेरी लाली अंजुद सारे एक्जाम डेट दे दी गई है अब अगर तुम्हारा एक्जाम अभी यह आ रहा होगा ना कि तो दो तारिक को या फिर दो तीन चार पांच इस तारिक को चेक करना ठीक है अगर होगा नो तारिक को तो एक हफ्टे पहले दे दिया जाएगा सीटेट ने यह बता है ठीक है चलो तो answer to this question विल भी ठीक है दूद शहद और अंडे यह आपके अनिवल प्रोडक्त है ठीक है निमनले कितमे से कौन सी बस तो लोहार द्वारा बनाई जाते है यह बाबु लोहार कहाते है लोहा पिगला के कुछ तो बना देता है ठीक है यह लोहार कहाते कात्या मि पिटी बिगला के सोना बना जिते काहार क्या डालोग तो बित्ती गवर्तन इटे कुल्लर खुर्बी आरी कुलाडी अंगुटी आरी चूडिया बोले चूडिया बोले कंगना कुलाडी इटे चूडिया ठेक दो चलो वेरी गुट तो बी विल वी दा राइट है जल्द जल्दी पाच कुश्चन हो और हो और कल लो एक मा को अपनी बेटी के साथ खेलने के लिए इंडोर गेम्स का चैन करना पड़ता है क्योंकि उसके प्यार में चोट लगी हुई है घर के बाहर जाने में असमरता है तो गया चुनेगी बैडविंटन सत्रण लूडो केरंबोड सत्रण स्तास तैनिस सत्रण हॉप स्कॉच हाइड़न सी हॉप स्कॉच या सेवन टाइल्स का चुने यह हां नोट लिखा रहा है तो एक हफ्ते पहले आएगा मेरा 14 फरवरी को क्यों है ऐच्साम में खतम है तुम्हारा लग से सीट वाले करवार है 14 फरवरी को इसको बलाओ 14 परवरी को लड़ू भी दो साथ में गुलाब भी दो और इस से बोलो तुम पेपर में कुछ भी ल खित में से किस राज्जी का समू अरब सागर के एक तरफ है ठीक है तो यह इस साइड वाला अरब सागर है कल मैंने आपको बताये थे इस साइड पर कौन-कौन से बढ़ेंगे गुजरात पड़ेगा ठीक है गोवा पड़ेगा महराश्ट पड़ेगा करनाटक पड़ेगा और कैरल पड़ेगा इनके समू में से कोई एक पड़ेगा तब तो आपका बन जाएगा तो बताइए कौन सा पड़ रहा केरल आंद्रप्रदेश गुजरात केरल तमिल्लाडू महराश्ट करनाटका ओडिसा महराश्ट करनाटका यह तो तलवाला आ गया पिड़ेगा उसने दुष्ट ने ठीक है इनमें से कोई साही नीगे भाई सब गलत है अच्छा आज भी नहीं सही करके दिया इस कोश्ट्सन हो अरे वह भी लगाने वालो कली तो सही बताए यह देख बी लगा रहे अभी भी कल किया हुगा कोश्ट्सन है कल भी चला के बता गलत लिग दिया फिर भी आज लगे हुए दुष्टों की तरह है चलो ग्रेगर मेंडल आज इनके ऊपर भी कुश्चन आए ठीक है ग्रेगर मेंडल के साथ अपने प्रयोगे के लिए प्रसिद्ध है यदि मूल पौदों के बीच में हरे और पीले थे तो अगली पीडियो ठीक है बट यह मैट्स पढ़ा दे आपकी मोनिस्ट्री में ठीक है 28,000 पौदों पर इन्हों ने रिसर्च करी साथ साल के लिए रिसर्च करी ठीक है जिस पौदे ने रिजल्ट दिया वो था पी प्लांट यह प्री प्लांट कौन सा था गार्डन पी बोलते है बगीचे की म ठीक है साथ ही साथ इनको साथ गुन दिखेते अलग अलग जिसकी बेसिस पर प्लांट में डिफ्रेंशियेट कर पा रहे तो अब उन्होंने जो टेस्ट लगा थे तो उन्हें क्या प्राप्त हुआ सभी पौदे में पीले बीस थे अधिक पौदे में हरे बीस थे अधिक प मिश्रित नहीं था अरे ओ ओ ओ सबेत कबड़ा ओ डीवा लो ओ दुष्टो मिश्रित कहां से था जो मैंने गलत किये तुम लोग वही अंसर दिये रहे हो वाह सावास हुद बढ़िया ओ सबेत कबड़ा गलत बता रहे हो तो वेरी गुड तो जाधतर पौदे में आपके पी अगले रंके 20 थे वी विल वीदा राइट एंसर क्योंकि यह डॉमिनेंट प्रवलता का नियम के अनुसार ठीक है निमने लिखित में से को एए लोहार फिर से चीटिंग करता है एक ही कोस्टन को वार वार रिपीट करता है आतीन को सन रपीट हुए है अगरी कोस्टन निमने लिखित में से कौन सा स्टैंड से प्राप्त नहीं किया गया है गांजा गांजा जूट सन हैंप या कपास तो कौन सा स्टैंड से प्राप्त नहीं है यह काई से मिलता है या फिर आपकी फ्लार लिखा हुआ ठीक है बट होता है ठीक है बट कई हो किताबों में फ्लार भी लिखा हुआ है बट फ्लार नहीं है प्रूट होता है वल होता है बट सीटेट ने पिछली बार फ्लार भी ल मिलता ऊस दिन हम जायेंगे गूमेंगे पिरेगे नाचिंगे करेंगे और कि ठीक है तो जो ती डिवया सइंग ठीक है कल मैं कर वादिउंगा सौरी आए नहीं पाए इसमें है आगे श्लाइड में थाइम हो चुपक है ठीक है सुबहे से यहां रहे जाने दो कल देखो हमाई सकल वैसी नहीं एक कोई और लायक टिंग हम डेट पर नहीं जाता हमको तारीकों बेजा जाता है कांवलो शकल वैसी नहीं पाएना टारीक वाली पाए अब तारीक बताई तारीक बताईच बढलती जाए जिस्था कुछ सीटेट आ गया है क्या अघड़ी अगले एकजामों की उन सारे एकजामों के एक हफते पहले अपना चेक करना रोल नंबर आ गया तो है उस टाइम नहीं आया तो उस टाइम नहीं है दूसरी डेट पर चेक करने चल तो मिलते कल तिल देन एव नैस दे बाइब बाइब गुड़नाइट टिक केर थेंक यू ठीक चवाल इस अंदगर दियो भाई नो शतारो के तो झाल झाल